तो गाइज 3060 Ti India में लॉन्च हो चुका है, इसकी प्राइसिंग क्या रहेगी और इसको कंपेयर करेंगे 3070 और पुराने ग्राफिक्स कार्ड के साथ। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बिना टाइम वेस्ट करिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर गाइस जैसे इंट्रो तो बहुत छोटी थी लेकिन वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो सबसे पहले तो आपको मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप कुछ भी Amazon से बाय करना चाहते हो तो आप नीचे दिए लिंक से जाकर बाय कर सकते हो। तो यहाँ पर गाइस जो सबसे पहली और सबसे अच्छी बात है कि एनवीडिया की तरफ से अभी बजट कार्ड हैं जो लॉन्च होने स्टार्ट हो चुके हैं। जैसे कि आपको पता ही था कि 3060 Ti या 3060 super, 3060 या 3050 Ti कुछ ऐसा ग्राफिक्स कार्ड लॉन्च होगा। लीक्स आ रहे थे तो अभी के लिए 3060 Ti launch हो चुका है। आठ जीबी की G D D R six type की मेमोरी के साथ ये आता है, अच्छा खासा ग्राफिक्स कार्ड है। क्या इसकी प्राइसिंग रहने वाली है उसके बारे में हम मेनली डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि इंडिया में इसकी क्या प्राइसिंग रहेगी वो रिवील नहीं की गई है। अभी शायद आज रिवील हो जाए। आज मैं सुबह ये वीडियो जो है शूट कर रहा हूँ तो यहाँ पर ये आज शायद रिलीज कर दी जाए कि क्या प्राइसिंग इसकी रहेगी। तो यहाँ पर गाइज अगर आप इसको कंपेयर करते हो 2060 super के साथ या पुराने किसी ग्राफिक्स कार्ड के साथ, तो ये उसको बीट करता है हर एक तरीके से। अगर आप रे ट्रेसिंग देख लो, DLSS देख लो, तो भी मतलब कि हर एक तरीके से 2060 super को तो ये बीट कर रहा है, इसमें कोई भी शक नहीं है। तो यहाँ पर गाइज जो मेन बात रहती है वो है 2080 super के साथ अगर आप इसको देखते हो, मतलब कि पुराने हाई एंड कार्ड के साथ अगर आप इसको कंपेरिजन करते हो इसका, तो ये ग्राफिक्स कार्ड उसके बराबर की परफॉर्मेंस आप एक तरीके से मान सकते हो। वहां से आपको पाँच चार एफ पी एस का फर्क देखने को मिल जाता है। वो पुरानी सीरीज का टॉप एंड ग्राफिक्स कार्ड था 2080 Ti। अगर आप उसके साथ इसको कंपेयर करते हो, उसमें इलेवन जी बी की जो है वी रैम थी, इसमें आठ जी बी की है, तो फिर भी ये उसको पाँच छः एफ पी एस के मतलब कि मात्र आप मान सकते हो कि पाँच छः एफ पी एस कम देता है, लेकिन देता जरूर है। उसके मतलब कि टक्कर का पूरा बन चुका है। रे ट्रेसिंग, DLSS जो भी इसमें जो नई चीज़ें ऐड की गई हैं, बड़ी अच्छी खासी इसमें जो है आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। तो यहाँ पर आपको 2080 super को अगर आप बाय करने जा रहे थे या 2080 Ti को बाय करने जा रहे थे, तो वहाँ पर ये उसको बीट करता है, थोड़ा बीट नहीं करता है, उससे थोड़ा सा कम रह जाता है पाँच चार एफ पी एस के या छः दस परसेंट आप मान लो एक तरीके से, तो भी भाई एक बहुत अच्छी आपके लिए डील बन सकती है। अगर गाइज आप इसको कंपैरिजन करते हो 3070 के साथ, 3070 एक पाँच सौ डॉलर का ग्राफिक्स कार्ड है, बड़ा अच्छा खासा वो भी कार्ड है, लेकिन भाई उसकी जो प्राइसिंग है बड़ी खतरनाक जा रही है। 65,000 के आसपास की उसकी प्राइसिंग है जो Amazon के ऊपर देखी गई है। तो यहाँ पर गाइस अगर इसकी प्राइसिंग को हम उस तरीके से देखते हैं कि 65,000 या 55,000 इसकी प्राइसिंग जाएगी, क्योंकि इसकी जो अभी की प्राइसिंग बताई जा रही है वो है चार सौ डॉलर। चार सौ डॉलर को अगर हम कंपेयर करते हैं कि इंडिया में कन्वर्ट करते हैं, कंपेयर क्या करते हैं, चार सौ डॉलर को हम कन्वर्ट करते हैं इंडियन रुपीज़ में, तो यहाँ पर जो आ जाती है वैल्यू वो चौंतीस हज़ार कुछ आ जाती है। उसमें अठारह परसेंट, चौंतीस हज़ार नहीं आती है वो, तो भाई जितनी भी आती है वो मैं आपको शो कर दूंगा यहाँ पर। उसको अगर आप टैक्स वगैरह लगा लेते हो वो आपका पैंतीस हज़ार तक का चला जाता है, चौंतीस हज़ार कुछ तक जाता है, पैंतीस हज़ार आप मान लो, ठीक है। पैंतीस हज़ार के ऊपर मान लिया कि पाँच हज़ार रुपये इंडिया में आते आते लग गए, ठीक है, पाँच हज़ार रुपये आपके अभी भी एक्स्ट्रा जाएंगे। जो इसकी प्राइसिंग रहेगी वो मैं आपको अभी भी बता रहा हूँ, पैंतीस हज़ार रुपये इसका जो है निकला है कि पूरा बजट पैंतीस हज़ार का ये लॉन्च होना चाहिए, ठीक है। और दुकानदार अपना लगाकर मान लो कि दो हज़ार रुपये वो आपने लगा लेता है, सैंतीस हज़ार तक जाना चाहिए, लेकिन फिर भी ये चालीस पैंतालीस तक जाएगा। अगर गाइज ये 30 से 40 के बीच में लॉन्च होता है तो आपके लिए बड़ी अच्छी खासी ये डील बन सकती है। ये ग्राफिक्स कार्ड इसी प्राइस रेंज के अंदर ही लॉन्च होना चाहिए, क्योंकि 3070 भी पड़ा है, पुराने ग्राफिक्स कार्ड भी पड़े हैं। 2060 Super अभी जो है, 2070 Super वो अगर आप इसको इसके साथ कंपेयर करते हो वो भी थोड़ा बहुत मतलब कि बीट हो जाता है। तो आप ऐसा मान सकते हो कि जो पुराने कार्ड्स हैं उनको तो ये बीट कर चुका है, लेकिन भाई जो बात फिर से आ जाती है कि 2070 Super के बराबर की आप इसको एक तरीके से मान लो। लेकिन भाई बात आ जाती है कि इसकी प्राइसिंग क्या रहेगी। प्राइसिंग मैं आपको बता ही चुका हूँ कि 30 से 40 में इसकी प्राइसिंग रहनी चाहिए, लेकिन इंडिया में जो सीन चल रहे हैं उसके कारण इसकी प्राइसिंग हाई जाएगी 45 से लेकर 50 तक, क्योंकि जो आपका पचास पचवंजा हज़ार का ग्राफिक्स कार्ड था वो 65,000 का बिक रहा है, दस हज़ार रुपये उसके ऊपर लग रहे हैं। तो इसके ऊपर अगर ये पैंतीस हज़ार का ग्राफिक्स कार्ड है तो भाई पैंतालीस हज़ार रुपये तो मानकर चलो पैंतालीस हज़ार रुपये के ऊपर इसकी प्राइसिंग जा सकती है। तो यहाँ पर गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। लाइक आप तब भी कर सकते हो अगर आपको जब लेटेस्ट प्राइसिंग है जो आपको पता चल जाए, जो भी लेटेस्ट प्राइसिंग होगी उसको मैं कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा। तो अभी के लिए ये हमने एक अंदाजा लगाया है, इस प्राइसिंग के ऊपर ये लॉन्च हो चुका है। अगर ये मेरी अंदाजा मेरा यही सही रह जाता है तो आप लाइक कर सकते हो। तो धन्यवाद दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम ऐसी टेक्नोलॉजी अनबॉक्सिंग और पीसी बिल्ड्स की वीडियो लेकर आते रहते हैं।